राजद के बाद अब जेडीयू भी और जेडीयू के बाद अब हम भी कमर कसकर तैयार बैठी है कि किसी तरीके से भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ चुनाव लड़ना है, चाहे कुछ भी हो जाए भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ हम चुनाव लड़ेंगे। राजद तो चुनाव लड़ेगी ही खिलाफ में, लेकिन जेडीयू और हम यानी कि Nitish Kumar और Jeetan Ram Manjhi की पार्टी भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ चुनाव लड़ेगी। हो सकता है कि चिराग पासवान भी खिलाफ में चुनाव लड़ने के लिए तैयार हो जाए। तैयारी पूरी हो चुकी है, पार्टियों ने कमर कस ली है और अब बस तारीखों का ऐलान होना बाकी है। झारखंड विधानसभा चुनाव की हम चर्चा कर रहे हैं। झारखंड में विधानसभा का चुनाव है, जेडीयू का भी ऐलान है कि हम चुनाव लड़ने वाले हैं। हमने भी ऐलान किया है कि हम झारखंड में चुनाव लड़ेंगे। चिराग पासवान भी मन बना रहे हैं कि झारखंड में हम जाकर चुनाव लड़े। वर्तमान में वहां देखा जाए तो गठबंधन की सरकार है, महागठबंधन की, जिसमें झामुमो, कांग्रेस और राजद का एक विधायक जो है वो शामिल है। झामुमो की संख्या वहां पर अच्छी खासी है। भारतीय जनता पार्टी विपक्ष की भूमिका में वहां पर है। एक समय में भारतीय जनता पार्टी वहां पर सरकार भी बनाकर बैठी हुई थी और झामुमो विपक्ष की भूमिका में थी। झामुमो वहां की मजबूत क्षेत्रीय पार्टी है जो कि झारखंड की सत्ता पर लगातार राज करती आई है। और अब Nitish Kumar की पार्टी जेडीयू रणनीति बना रही है कि इस रणनीति के तहत हम झारखंड में चुनाव लड़ने जाएंगे और वहां पर भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ, झामुमो के खिलाफ चुनाव लड़ेंगे। देखिए, रणनीति पूरी तरीके से तैयार है, लेकिन अब उस रणनीति में ये भी शामिल किया जा रहा है कि हम Bihar की तरक्की की बात करेंगे, हम Bihar के विकास की बात करेंगे और झामुमो को घेरेंगे। यानी कि जो वहाँ पर सरकार बनाए बैठे हैं, जो मुख्यमंत्री हैं, उनको हम घेरेंगे, हम किसी और को नहीं घेरेंगे। हम भारतीय जनता पार्टी पर निशाना नहीं साधेंगे, हम भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ ज़्यादा टिप्पणी नहीं करेंगे, क्योंकि केंद्र में उनके साथ सरकार चला रहे हैं, Bihar में उनके साथ सरकार चला रहे हैं, तो उनके खिलाफ नहीं बोलेंगे। रणनीति पूरी तरीके से तैयार बैठी है, लेकिन सवाल ये कि क्या Jeetan Ram Manjhi की रणनीति इस तरीके से है, क्योंकि एक पार्टी और भी थी जो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ चुनाव लड़ने गई तो पूरी तरीके से बर्बाद हो गई। पार्टी का नाम वीआईपी, Mukesh Sahani की पार्टी, Mukesh Sahani यूपी में चुनाव लड़ने गए थे तो पूरी तरीके से बर्बाद हो गए। और अब उतनी ही छोटी पार्टी भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ चुनाव लड़ने झारखंड में जा रही है, तो क्या भारतीय जनता पार्टी ये बर्दाश्त कर पाएगी? वो Jeetan Ram Manjhi को अपने साथ रख पाएगी? ये भी एक बड़ा सवाल है कि Jeetan Ram Manjhi को गठ ये Bihar और केंद्र में गठबंधन होने के बावजूद भी झारखंड में खिलाफ चुनाव लड़ने दिया जाएगा, या फिर जेडीयू से कुछ बातचीत होगी कि गठबंधन कर लिया जाए। और भारतीय जनता पार्टी के एक राजनीतिक रणनीति ये होती है कि वो क्षेत्रीय पार्टी को ज़्यादा बढ़ावा नहीं देती है। क्षेत्रीय पार्टी को जिस क्षेत्र में गठबंधन करती है उसी क्षेत्र तक सीमित रखती है, उसे दूसरे क्षेत्र में बढ़ने नहीं देती है, दूसरे क्षेत्र में गठबंधन नहीं करने देती है। और भारतीय जनता पार्टी की रणनीति पूरी तरीके से तैयार है और अब देखने वाली बात यह है कि क्या ये रणनीति आगे के लिए आ, काम आती है या आ, नहीं, या फिर भारतीय जनता पार्टी जेडीयू को आगे की तरफ बढ़ावा देगी, दूसरे क्षेत्र में भी बढ़ावा देगी, यानी कि Bihar के बाद झारखंड में, जैसे कि Bihar में जेडीयू ने भारतीय जनता पार्टी को बढ़ावा दिया, उसी तरीके से झारखंड में जेडीयू जो है वो भारतीय जनता पार्टी के सहारे आगे बढ़ेगी। अब आगे देखने वाली बात है कि क्या होने वाला है। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने हमारे साथ और देखते रहे The India Top.